ये तस्वीर आप देखिए, राहुल गांधी, उन्होंने कुलियों के कपड़े पहने हुए हैं और अपने सर पर बोझा उठाया हुआ है। सुबह सुबह राहुल गांधी आज कुलियों से मिलने के लिए चले गए। आनंद विहार रेलवे स्टेशन के ऊपर वो गए और वहां पर जाकर के उन्होंने कुलियों से मुलाकात की। कुलियों के जो बिल्ला होता है यहां पर पहनते हैं, उस बिल्ले को पहना, कुली की शर्ट पहनी और उसके बाद में राहुल गांधी ने अपने सर पर बोझा उठाया। ये तस्वीर, ये पूरी वीडियो है, आगे मैं आपको वीडियो दिखाता हूं, लेकिन दिलचस्प आप देखिए। एक तरफ नरेंद्र मोदी साहब हैं जो बहुत शानदार शाल जो है ओढ़ करके रेड कारपेट के ऊपर चलते हैं, हाँ, केदारनाथ जाते हैं, कभी कहीं और जाते हैं। और देखिए किस तरह से, ये देखिए शाल किस तरह से नरेंद्र मोदी ओढ़ते हैं। और इसके बारे में राकेश टिकैत कहते हैं कि एक आदमी अपने आप से इस तरह से शाल नहीं ओढ़ सकता जिस तरह से शाल नरेंद्र मोदी ओढ़ते हैं। लेकिन आप देखिए राहुल गांधी की तस्वीर इधर, राहुल गांधी की तस्वीर आप देखिए, और गरीब लोग जो कुली है उनके मन में जो है वो किस तरह से जो है इसका असर जाता होगा, जरा सोचिए। और वो कुलियों की जिंदगी में एक कितना बड़ा जो है आज खुशी का दिन आप देख रहे होंगे कि हमारे बीच में जो है राहुल गांधी आए हैं। ये तस्वीर देखिए आप, ये तस्वीर देखिए कितनी जबरदस्त तस्वीर है राहुल गांधी की। ये तस्वीर आप देखिए और इधर जो है वो नरेंद्र मोदी साहब की वो तस्वीर देखिए। यहां पर राहुल गांधी बिल्ला पहन करके कुली का वो यहां पर बैठे हुए हैं, लोगों से मिल रहे हैं। और एक तस्वीर जो है वो आप ये देख रहे हैं जहां पर नरेंद्र मोदी साहब जो हैं वो यहां पर आपको दिखाई देंगे। तो देखिए कौन सी तस्वीर जो है ज्यादा असर पहुंचाती है, कौन सी तस्वीर ऐसी है जो लोगों को जो है ज्यादा दिल को छूती है। जब नरेंद्र मोदी यहां पर जाते हैं तो जाहिर सी बात है एक बड़ा जबरदस्त जो है माहौल होता है, टीवी पर खूब चर्चा होती है। लेकिन राहुल गांधी की इन तस्वीरों की भी चर्चा होगी। कुली का काम जो है वो राहुल गांधी ने किया है। और मैं आपको बता दूं कि राहुल गांधी जो ये मिलने के लिए पहुंचे हैं, राहुल गांधी ने यहां पर जो कुली के कपड़े पहने हैं, तो ये राहुल गांधी एक वीडियो वायरल हुआ था सोशल मीडिया के ऊपर, एक वीडियो वायरल हुआ था और उसमें आनंद विहार के इन कुलियों ने कहा था कि हम जो है राहुल गांधी को एक बार अपने बीच में देखना चाहते हैं। और उसके बाद में जो है वो वीडियो देखने के बाद में राहुल गांधी आज मिलने के लिए पहुंचे हैं। देखिए जरा किस तरह से अपने सर के ऊपर जो है वो यहाँ पर सूटकेस उठाया हुआ है राहुल गांधी ने और कुली बने हुए हैं राहुल गांधी। और ये तस्वीर देखिए आप, ये तस्वीर देखिए जहां पर जो साथी कुली है वो उनको बिल्ला बांध रहे हैं। तो ये यहाँ पर जो है वो बिल्ला है और जाहिर सी बात है इन लोगों के लिए एक ऐसा क्षण है जिसको पूरी जिंदगी जो है ये भूल नहीं पाएंगे। और इन तस्वीरों को जो है पूरी जिंदगी भर के लिए ये लोग अपने घरों में जो है वो जब ये तस्वीरें, और अभी तक हो सकता है कि इन लोगों की तस्वीरें मिली भी ना होंगी क्योंकि अभी अभी जो है ये तस्वीरें निकल करके सामने आई हैं, तो अभी तक हो सकता है कि इन लोगों की तस्वीरें ना मिली हों। लेकिन मैं ये वीडियो देखिए आप, ये वीडियो देखिए आप, राहुल गांधी जो है वो यहाँ पर कुलियों से मिलने के लिए पहुंचे हैं। साफ वीडियो नहीं है, लेकिन अभी अभी की जो ताज़ा जो वीडियो है वो मैं आपको दिखा रहा हूं, जो अभी अभी आई है। ये देखिए, राहुल गांधी यहाँ पर अपने सर पर सूटकेस उठाया, ये सूटकेस उठा लिया नीले रंग का, और सूटकेस को जो है वो जो कुली अपने सर के ऊपर एक कपड़े की गठरी बना, बना करके रखते हैं उसको रखा है, उसके ऊपर सूटकेस रखा है, और अब सूटकेस लेकर के राहुल गांधी जो है वो स्टेशन की तरफ निकले हैं। तो फिर उसके बाद में कुछ देर चल करके और फिर उन लोगों को दिया है। तो ये तस्वीरें जो है वो वाकई अपने आप में बहुत कुछ कहती हैं। और देखिए, हर कोई यहाँ पर जो है, जो लगातार यहाँ पर काम करता है, वो उसकी ज़िंदगी में एक अजीब आज जो है वो बिल्कुल नया एक तरह का दिन जो है वो देख रहे हैं। नरेंद्र मोदी साहब को यहाँ पर देखिए आप, और राहुल गांधी को आप यहाँ पर देखिए। कौन आपको यहाँ पर जो है वो ज़्यादा प्रभावशाली दिख रहा है? राहुल गांधी आपको यहाँ पर ज़्यादा प्रभावशाली दिख रहे हैं, नरेंद्र मोदी आपको यहाँ पर प्रभावशाली दिख रहे हैं। कौन ऐसा नेता आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है जिससे लोग ज़्यादा कनेक्ट कर पाएंगे? आपको क्या लगता है कि गरीब लोग राहुल गांधी की इस तस्वीर को देख करके उनको ऐसा लगता है कि हाँ कोई है जो हमको देख रहा है, सुन रहा है, हमारे बीच में आ रहा है। अगर हम कह देते हैं कि राहुल गांधी हमारे बीच में आने चाहिए तो राहुल गांधी उनके बीच में पहुंचते हैं। इसी तरह से एक जो है वो गरीब सब्जी वाले की वीडियो जो है वो वायरल हुई थी, और उसके बाद में उसने कहा कि मैं राहुल गांधी साहब से मेरी मुलाकात हो सकती है क्या? और राहुल गांधी उसको ढूंढते ढूंढते जो है वो सुबह सुबह चार बजे वो जो है वो दिल्ली के अंदर आजादपुर मंडी में पहुंच गए थे। और उसी तरह से सुबह सुबह जो है आज राहुल गांधी आज कुलियों के बीच पहुंच गए हैं। कुलियों ने कहा था कि आनंद विहार स्टेशन के ऊपर जो है राहुल गांधी आए, हमसे मुलाकात करें, और राहुल गांधी आज पहुंचे, और ना केवल पहुंचे, मिल के मिले भी, बैठे भी, बात भी किया, उनके कपड़े भी पहने और उसके बाद बोझा उठाया। तो दो तस्वीरें मैं आपके सामने रख रहा हूं, एक तरफ राहुल गांधी की तस्वीर है और एक तरफ जो है नरेंद्र मोदी की तस्वीर है। नरेंद्र मोदी की तस्वीर किस तरह से जो है वो उसको दिखाया जाता है, पेश किया जाता है, वो आपके सामने है, और राहुल गांधी की तस्वीर, और इस तस्वीर को जरा इसके साथ भी देखिए आप, इस तस्वीर को इसके साथ भी देखिए कि एक तरफ जो है नरेंद्र मोदी साहब लंबा चौड़ा एक शाल जो है वो ओढ़ करके, वो शाल नीचे घसीटता हुआ चलता है, और उसको जो है वो नरेंद्र मोदी साहब के लिए एक रेड कारपेट जो है बिछाया जाता है, लाल कालीन बिछाई जाती है। और इस लाल कालीन के ऊपर विवाद जो है जूतों को लेकर भी हुआ था कि केदारनाथ की तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूं कि केदारनाथ में जूते पहन करके क्यों चले, ये सारी बातें आप पहले जान चुके हैं। लेकिन केवल और केवल कंपैरिजन करने के लिए, तुलना करने के लिए ये दोनों तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूं, और इन दोनों तस्वीरों के जरिए आप देखिए, समझिए, सोचिए कि कौन नेता ऐसा है जिसके लेकर के लोगों को मन में जो है वो अब जो है वो दिखता है कि ये हमारा नेता हो सकता है या ये हमारे बारे में सोच सकता है। ये जो है राहुल गांधी की तस्वीर आप देखिए, ये नरेंद्र मोदी साहब की तस्वीर देखिए। किस नेता के अंदर जो है वो आज लोगों को अपनी तरफ खींचने का जो है वो ज़्यादा आपको दिखाई दे रहा है कि उसके अंदर ज़्यादा जो है वो कुव्वत है कि वो लोगों को अपनी तरफ खींच सकता है, लोग उसकी तरफ जो है वो आकर्षित हो रहे हैं। किस नेता के बारे में आप यहाँ पर क्या कहेंगे? तो ये नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। कुछ और तस्वीरें मैं आपको दिखाऊंगा जब राहुल गांधी जो है वो इत्मीनान से, ये तस्वीर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये तस्वीर। देखिए किस तरह से राहुल गांधी जो है वो यहाँ पर बैठ करके लोगों की बात सुन रहे हैं। यहाँ पर कोई आदमी है वो बैठ करके ऐसी बात कह रहा है, सुन रहा है राहुल गांधी की बात को। एक आदमी है उसने सुनते सुनते अपने नाखून भी जो है वो, अक्सर होता है हम लोग भी, हमारे साथ में भी कोई आदमी आ जाए तो हम लोग भी बैठ करके अगर कोई बात समझ में आ रही है तो उसकी बैठ कर ये बात सुनते हैं कि हाँ क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है। तो उसी तरह से कुछ जो है माहौल यहाँ पर दिखाई दे रहा है और राहुल गांधी की ये तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ कहती हैं। उससे पहले कि ये तस्वीर भी आप देख लीजिए। और यहाँ पर राहुल गांधी जब पहुंचे थे शुरुआत में, जब वो अपनी खुद की टी शर्ट, जिस तरह से उन्होंने एक ब्रांड बना दिया टी शर्ट को, और ये टी शर्ट पहने हुए राहुल गांधी जो है वो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ये तस्वीर आप देखिए, आनंद विहार स्टेशन के ऊपर जो है कुलियों से राहुल गांधी ने मुलाकात की है। तो ये तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसके बाद में कुछ तस्वीरें मैं आपको और दिखाऊंगा और किस तरह से इसको लेकर के कांग्रेस पार्टी की तरफ से जो प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं उस पर भी बात करेंगे। और राहुल गांधी ने वाकई एक अलग तरीके की राजनीति की जो है शुरुआत कर दी है, इस बात में तो कोई दो राय नहीं है। राहुल गांधी अब कितना लोगों को अपने साथ जोड़ पाते हैं, कितना जुड़ पाते हैं, वो आगे की बात है, लेकिन राहुल ने एक नई राजनीति की शुरुआत कर दी, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई कोई जो है वो किसी को कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए कि राहुल गांधी कैसे लोगों के बीच में पहुंच रहे हैं। ये तस्वीर आप फिर से देखते रहिए। यहां पर जो है वो न्यूज़ 24 ने लिखा है कि राहुल गांधी आज आनंद विहार रेलवे स्टेशन पहुंचे, उन्होंने कुलियों से मुलाकात कर बातचीत की। राहुल गांधी ने कुलियों के कपड़े पहने और बोझा उठाया, वो दिल्ली के आनंद विहार रेलवे स्टेशन पहुंचे थे। तो कुली बने हैं राहुल गांधी, कुली बन करके कपड़े पहन करके उनका बोझा उठाने का काम किया है। और कुली जो है वही एक तरह से अगर नेता को देखे तो नेता एक कुली ही है, अगर सही मायने में है तो। अगर एक कोई नेता है तो कुली ही है, क्योंकि उसको पूरे देश के गरीबों का वजन जो है वो महसूस होना चाहिए। गरीबों का वजन जो है उसको खुद के अपने कंधों पर महसूस होना चाहिए कि गरीब जो है वो कितना काम करता है और उस गरीब के लिए वो कितना काम कर सकता है। तो सही मायने में अगर देखें तो एक नेता का काम यही होना चाहिए कि वो अपने आप को एक कुली की तरह से महसूस करे कि हाँ मैं भी कुली हूं और मेरे ऊपर भी बोझा, यहां पर सर पर चार सूटकेस लटके हुए हैं, यहां पर कंधे के अंदर जो सूटकेस जो है वो लटके हुए हैं, यहां पर भी लटके हुए हैं दो सूटकेस। और कभी-कभी जो है वो कई आदमी जो है वो अपना बच्चा भी पकड़ा देते हैं कि चलिए इसको भी लेकर पैदल पकड़ करके लेकर के चलिए, क्योंकि उनके पास भी बोझा होता है। तो कई सारी चीजें होती हैं। और अब राहुल गांधी कैसे जो है वो लोगों के बीच में अपनी छाप छोड़ पाते हैं, कांग्रेस की तरफ से लिखा गया है कि जननायक राहुल गांधी जी आज आनंद विहार के रेलवे स्टेशन पर कुलियों से मिले। पिछले पिछले दिनों एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें रेलवे स्टेशन के कुली साथियों ने उनसे मिलने की इच्छा जाहिर की थी। आज राहुल गांधी उनके बीच में पहुंचे और इत्मीनान से उनकी बातें सुनी। तो ये तस्वीर जो है वो आप देख रहे हैं, राहुल गांधी ने जो है वो इत्मीनान से बैठ करके कुलियों के मन की बात जो है वो सुनने की कोशिश की है। और ये तस्वीर आप देखिए जो उसमें थोड़ी ब्लर थी, लेकिन ये देखिए तस्वीर आप कि कैसे जो है वो राहुल गांधी से लोग यहाँ पर शिद्दत से बैठ करके जो है वो अपनी बात को कह रहे हैं, सुन रहे हैं। और चूंकि सुबह सुबह जब राहुल गांधी पहुंचते हैं और पहले से जो है वो तयशुदा कार्यक्रम नहीं होता है, इसीलिए आप देखिए कि राहुल गांधी की जो सिक्योरिटी है वो तो है, लेकिन उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो पीछे जो है वो आपको कांस्टेबल नजर आ रहे हैं, हेड कांस्टेबल नजर आ रहे हैं। तो पुलिस के जो है वो कोई बहुत चौड़े लंबे चौड़े जो इंतजामात होते हैं, जैसे पहले से बता दिया जाता कि कोई फला नेता आ रहा है तो उस वक्त में मौके के ऊपर कोशिश करता है कि आईपीएस अधिकारी, आईएएस अधिकारी वो खुद मौजूद रहे ताकि सुरक्षा व्यवस्था को देखे। लेकिन राहुल गांधी का जो प्रोग्राम रहता है वो अचानक से बनता है और इसीलिए देखिए आप पीछे देखेंगे तो आपको कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल केवल नजर आ रहे हैं। तो ये एक अपने आप में जो है वो अलग तस्वीर है। अब इसके बाद में आप इसको अगर आप देखेंगे तो राहुल गांधी यहाँ पर फिर उनकी वो जो है वो कपड़े पहने और उसके बाद में यहाँ पर बैठ करके बात सुन रहे हैं। नेटा डिसूजा ने लिखा है कि लोग अपना नेता पहचानने लगे हैं, गरीबों महिलाओं के लिए असल में कौन चिंतित है ये भी जानने लगे हैं। सूट बूट की सरकार के दिन गए। आनंद विहार कुली भाइयों के कुली भाइयों ने राहुल गांधी जी से मिलने की इच्छा जाहिर की थी, आज वो पूरी हो गई है। जननायक राहुल गांधी जी भारत को जोड़ रहे हैं और इंडिया को मजबूत कर रहे हैं। तो नेटा डिसूजा है, कांग्रेस की नेता है, महिला कांग्रेस के अध्यक्ष है और इन्होंने कहा कि लोग अब अपना नेता को पहचानने लगे हैं कि कौन नेता उनका है। और सूट बूट की सरकार, ये राहुल गांधी ने ही जो है नरेंद्र मोदी के लिए कहा था और फिर अब ये कहा जाता है कि उसके बाद में नरेंद्र मोदी ने सूट बूट पहनना जो छोड़ दिया है। अब उन्होंने सूट बूट पहनना छोड़ करके अपना एक जैकेट जो है वो एक अलग तरह से जो है उसको जो है वो फ्रेम किया, क्योंकि राहुल ने सबसे पहले ये आरोप लगाया कि वो सूट बूट की सरकार है। खैर अब आगे देखती है, श्रीनिवास बीवी ने ट्वीट करके कहा है कि नरेंद्र मोदी की प्राथमिकता, नरेंद्र मोदी की जो प्राथमिकता है वो अडानी है और राहुल गांधी की प्राथमिकता भारत है। एक जननायक सबसे अलग सबसे जुदा, ये जो है राहुल गांधी ने कहा है, ये श्रीनिवास बीवी ने राहुल गांधी के लिए कहा है। तो ये तस्वीरें जो है वो अपने आप में राजनीति को बदल रही हैं। और एक तस्वीर मैं आपको दिखाता हूं, ये देखिए एक वीडियो है, हमारी वीडियो है ये, करीब चार पांच साल पहले की वीडियो है। जब पुराने हमारे जो दर्शक होंगे उनको याद होगा कि चार पांच साल पहले जब मैंने कुलियों से एक बार बात की थी तो उन्होंने कहा कि राहुल गांधी हमारे पास में बराबर आते रहते हैं।
बराबर जो है वो राहुल गांधी, ये अब जो है वो ये हुआ है कि अब बदलाव जो हम देख रहे हैं वो ये है कि राहुल गांधी अब जहां पर जाते हैं तो उसको अपने वीडियो के जरिए लोगों को दिखाने की कोशिश करते हैं कि हाँ मैं भी जाता हूं, मैं भी मिलता हूं। क्योंकि जिस तरह से नरेंद्र मोदी की तरफ से जो एक शब्द निकाला गया राहुल गांधी के लिए, शहजादा, अब वो बोलना छोड़ दिया उन्होंने। क्योंकि अब जब भारत यात्रा में जब चले हैं तो लोग पूछने लगे हैं कि भाई शहजादा कौन है और राजा कौन है, वो तो हम देख रहे हैं। क्योंकि शहजादा अगर वो है तो फिर वो इतना पैदल कैसे चल रहा है, और अगर कोई फ़कीर है तो वो कैसे जो है फिर वो लोगों से मुलाकात नहीं, किसानों से मुलाकात नहीं, महिला पहलवानों से मुलाकात नहीं, चाहे साढ़े सात सौ किसानों की जो है वो मौत हो जाए, चाहे महिला पहलवान जो है वो डेढ़ डेढ़ महीने तक वो बैठी रहें और उनको घसीटा जाए, उन्हीं को कभी आप अपनी बेटियां बताते थे, उनसे तक आप मुलाकात नहीं कर रहे, तो शहजादा कौन, राजा कौन, वो चीज़ें तो जो है अब बंद हो गई हैं। अब नरेंद्र मोदी ने शहजादा कहना बंद कर दिया है। वरना पहले जब वो 2013-14 के आप उनके भाषण उठा करके देखिए, वो न, राहुल गांधी को शहजादा कहते थे कि शहजादा जो है वो चम्मच लेकर के पैदा हुआ है, सोने की चम्मच है, चांदी की चम्मच है, लेकिन सोने चांदी की चम्मच जो है वो भारत यात्रा से सब कुछ धुल गया है। और उसके बाद में राहुल गांधी जो है वो यहाँ पर बराबर कभी जो है वो सब्जी ठेले वालों के बीच में पहुंचते हैं, कभी जो है वो झुग्गी झोपड़ी वालों के बीच में पहुंचते हैं, कभी मुखर्जी नगर के अंदर जो बेरोजगार युवा हैं वो नई नौकरियों की तैयारी कर रहे हैं उनके बीच में पहुंचते हैं, जो कई कई सालों से तैयारी कर रहे हैं लेकिन कहीं वैकेंसी नहीं आ पा रही है, उसके लिए जो है वो बात करने के लिए पहुंच जाते हैं। तो राहुल गांधी का एक अलग अवतार सा जो है वो हम देख रहे हैं कि जिस तरह से उन्होंने अपने आप को एक रीबॉर्न किया है। अवतार का मतलब मैं जो कहूं उसका कोई ये मत समझना कि अवतार का मतलब मैं कोई भगवान वगवान बता रहा हूं किसी को। ऐसा नहीं कि राहुल गांधी में जो है वो कमियां नहीं है या राहुल पर सवाल नहीं खड़े हो सकते हैं। अभी भी हजार सवाल जो है राहुल पर खड़े हो सकते हैं और हजार सवाल जो है वो खड़े रहेंगे भी। लेकिन जिस तरह से जो बीजेपी ने उनको पेंट किया था और उस पेंट के बाद में जिस तरह से उनको पोता गया कि अब तो ये राहुल गांधी इस तरह के हैं, इस तरह के हैं, इस तरह के हैं, जो बताया गया, उसके बाद में राहुल गांधी ने भारत यात्रा से जिस तरह से अपने आप को दोबारा से लोगों के बीच में जो है एक नए सिरे से जो अपने आप को स्थापित करने का काम किया, एक नए जो है वो लोगों के छवि के रूप में जो है वो लोगों के बीच में गए हैं और अब लोग उसको हाथों हाथ ले रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि हाँ नेता ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है, ये कोई ज़्यादा अचरज करने वाली बात नहीं है कि अगर कोई आदमी पहुंचता है, सूटकेस उठाता है, ये करता है, वो करता है, तो वो अचरज की बात नहीं होनी चाहिए, बल्कि बल्कि वो बात जो है वो ऐसी होनी चाहिए कि हाँ ठीक है, एक नेता का काम यही है कि वो सब लोगों से मुलाकात करे, वो जाए। और मैं तो कहता हूं राहुल गांधी को अगला जो है वो मुलाकात सफाई कर्मियों के बीच में जाकर के करना चाहिए कि सफाई कर्मी जो है वो किस तरह से रहते हैं और सफाई कर्मियों के बीच में जाकर के, क्योंकि अभी भी देश के अंदर जो है सीवर के अंदर आदमी को जो है उतारा जाता है। देखिए, हम चांद पर पहुंच गए हैं और चांद पर पहुंचने के बाद भी ये कितनी जो है वो शर्मनाक बात है कि हम अपने देश के अंदर वो टेक्नोलॉजी नहीं ला पाए हैं कि हम अपने सीवरों की मशीन के द्वारा सफाई करवा पाएं। कितने हजार करोड़ की बात है, कुछ हजार करोड़ की बात है। मुझे लगता है कि राहुल गांधी को निश्चित तौर पर जो है वहां पर जाना चाहिए और सफाई कर्मियों से बात करनी चाहिए, वो जो खास करके गटर में उतरते हैं। गटर के अंदर जो है वो लोगों का मल होता है, मूत्र होता है और उसके अंदर उतर करके लोगों को सफाई करनी पड़ती है। तो उन लोगों से मुलाकात करनी चाहिए और ऐसी ऐसी चीज़ें बदली जानी चाहिए, ऐसी ऐसी चीज़ें बदलनी चाहिए, क्योंकि हम कितना ढिंडोरा पीटेंगे अपने ना अपने आप का, लेकिन जो सच्चाई है उससे हम मुंह नहीं मोड़ सकते हैं, चाहे वो राहुल गांधी हो, चाहे वो नरेंद्र मोदी हो, कोई भी हो। और जाहिर सी बात है कि जो सत्ता में होगा उससे सवाल ज़्यादा होंगे। राहुल गांधी सत्ता में आते हैं तो उनसे भी सवाल होंगे, और ये सत्ता में रहे हैं पहले इसलिए भी इनसे सवाल होंगे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन इन सब चीज़ों के बीच में राहुल गांधी जिस तरह से लोगों के बीच में पहुंच रहे हैं, लोगों के बीच में अपने आप को स्थापित करने का काम कर रहे हैं, वो निश्चित तौर पर दिखा रहा है कि राहुल जो है वो अपने आप को ये तो ज़रूर जो है वो पहचान गए हैं कि लोगों के बीच में कैसे जो है वो स्थापित किया जाए और कैसे लोगों का जो ध्यान है वो अपनी तरफ खींचा जाए। ये चीज़ तो ज़रूर जो है साफ हो रही है और इसीलिए जो है राहुल गांधी अब एक के बाद एक, एक के बाद एक लोगों के बीच में जब पहुंच रहे हैं तो उनकी जो तस्वीरें निकल करके सामने आती है वो तस्वीरें अपने आप में बता रही हैं कि राहुल गांधी और नरेंद्र मोदी के बीच में जो एक फासला था, जाहिर तौर पर फासला था, और इसीलिए तो 2014 हुआ, इसीलिए 2019 हुआ जब कांग्रेस की करारी हार हुई। लेकिन अब जो फासला था उसको राहुल गांधी जो है वो पूरा करने का काम कर रहे हैं। अब उसको पूरा ही कर पाएंगे या उससे बहुत आगे तक चले जाएंगे, ये सारा जो है वो अभी वक्त बताएगा। ये सारे सवाल जो है वो वक्त के जो है वो आगे आने वाले भविष्य के अंदर छुपे हुए हैं। लेकिन जो कुछ यहाँ पर हम देख रहे हैं, जो कुछ यहाँ पर नरेंद्र मोदी की तस्वीरें देखते हैं और राहुल गांधी की तस्वीरें देखते हैं, तो ऐसा लगता है कि बहुत हद तक राहुल गांधी ने अपने आप को जो है वो लोगों के बीच में स्थापित करने में जो है वो कामयाबी तो जरूर हासिल की है। लेकिन अभी भी रास्ता कितना बाकी है ये आप बताइए। नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। राहुल गांधी कुली से मिलने के लिए पहुंचे हैं, इसको आप किस तरह से देखते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें। इस वीडियो को खूब शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब करें। साथ में जो बेल आइकन है, घंटी, उसको जरूर दबाएं ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। और अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। धन्यवाद।